नवस्कार आप देखरें प्रदेश अमारा मैं हूँ आपकी साथा युशी गुपता बुलेटिंग के शुरुबात बड़ी खबर के साथ करेंगे जैपुर में भारी बारिश पर मोक्यमंत्री बाचक लेंगे थोड़ी तेर में मोक्यमंत्री आवास पर ये बाचक होगी भार पर बारिश के कारण ओने वाली समस्थ्यांआउ पर चचा विमश्श किया जाएगा बारिश से समस्थ्याओं के निराकरण के निदेश सीयम दे सकते हैं बाचक में जुल्दाय विभाग, सिचाई विभाग, सारवजनिक, निर्मान विभाग, जैपोर वकास प्रादीकरण, नगर निगम स्वासर विभाग जो है और साथी एनचाई, जे बीवी एनल सहीद प्रशौसन के दिकारी इसमें शामल होंगे तो ये बड़ी जुआपकारी आपको दे रहा है, सिएमार में भारी बारिश बार मुख्यमेंतरी आज एक एहम दाचक जो है वो लेने जुआ रहे हैं और बारिश के समस्याओं के निराकरण के सिएम निर्देश देश लेस लगते हैं, जुल्दाय विभाग, सिचाई विभा और उसके बास से आज ये बैठक काफी महतोपूर्ण होने जुआ रही है, थोड़ी देर का समय उसके बास सिएमार में भारी बारिश बारिश बार मुख्यमेंतरी ये बैठक जो है वो लेने जुआ रहे हैं, बारिश से समस्याओं के निराकरण के सिएम जो है निर्देश दे सकते हैं, जादर जानकारी के लिए समदतर राकेश हमारे साथ फोल लाइन पर जो चुके हैं, राकेश जब सिएम बजलाल निरिक्शन करने के लिए पहुंची तो कई जगों पर सरकों पर गड़े नज़र आए, अब ये बैठक काफी महतोपूर्ण हो जाती है बिल्कुल देखे जिस तरीके से राज़दानी जैपूर के हालात जो नज़र आए हैं, सिएम को दोरे पर निगले थे तो, चुकि बहुत बड़े विभाग और इस जिम्मेदारी में लगे हुए थे, पुरा एक प्लान बना हुआ था कि बरसाथ से पहले तमाम विवस्था दुरुस्त होनी चीतिर विभाग के जो अधिकारी हैं, जो आज बेठक में जा रहे हैं, इन्होंने बड़े बड़े दावे किये थे कि बारिश आ जाया या कुछ भी हो जाया लेकिन ऐसी कोई समच्चा नहीं आएगी, लेकिन इन विवस्थाओं की पोल खुल करके सामने सरकार ने जो करोड़ों रुपे वर्सा जल को संग्रक्षित करने के नाम पर दिये, सडकों के रख रखाओ के नाम पर दिये और जो पावर आउस या दूसरी जो और चीज़े ताकि लोगों को परिशानी ना हो, तो निश्चित तोर पर इन इंजिनियरों की विभागों की पोल खुली है, बर्सात ने सारी पोल खोल दी है, अब मुक्यमंतरी इसमें सक्ट एक्सन ले सकते हैं, कुछ अधिकारियों पर गाज गिर सकती है, जिनकी जिम्मेदारी थी, विवस्ताओं को बनाये रखने की, जिनोंने कागजी दावे किये, उन कागजी दावों पर मुक जिन जिन इलाकों में जल भराव की इस्तिती है, वहाँ पर आगे इस पानी के कारण दूसरी बीमारियां पैदा ना हों, लोगों को समच्याएं ना हों, इसके तुरित निराकरण के निर्देश मुक्यमंतरी आज सम्मंदित अधिकारियों को दे सकते हैं, क्योंकि जो पान बड़ी बात इसमें बैठक में जो सामने आ सकती है, वो यह है, कि जो लापरवाही अधिकारियों की सामने आई है, जो कागजी दावे अधिकारियों के सामने आए हैं, उसको लेकर सरकार सकत है, और सरकार बढ़ार नेने ले सकती है, और ऐसे अधिकारी जो सिर्फ कागजो वे नजर आते हैं लेकिन धरातल पर वो इस्तिती देखने को नहीं मिले कितना और समय का इंतिजार जब यह बाठक शुरू हो जाएगी बिल्कुल नौ बजे यह बैठक प्रस्तावित है मुकमंतरी आवास पर और वहाँ पर सभी विबागों के अधिकारी पहुंच चुके हैं और जो अधिकारियों ने काम के दावे किये हैं और उस अधिकत जिनकी नहीं पाई गई है उनकी जबाब दिए वहाँ पर तैय होगी साथी जो विवस्ताएं उनको कैसे माकूल बनाया जाना है क्योंकि अभी भी औरिंज अलर्ट जारी है और राजधानी जैप्पुर जैप्पुर जले के आसपास के तमाम इलाके में दूसरा जो पानी जल भरा हुआ है उससे इस तरह की विवस्ताएं ना हो तो इसकी क्या तैयारी उन अधिकारियों के पास में है उसका पूरा ब्लूप्रिंट सीम आज वहाँ पर उन अधिकारीं उसे ले सकते हैं और इसके बारे में जो सरकार की आगे की रननीती क्या है उस पर भी दिशानिर्देश दिये जा सकते हैं बयाना में जो है सीम का हेलिकॉप्टर उतर सकता है दोरे को ले करके प्रश्वासन में तयारिया पूरी कर ली हैं बयाना में ही हेलिपैट भी बनाय गया है प्रसावे दोरे को ले करके प्रश्वासन की तयारी पूरी हो चुकी है तो ये बड़ी अपडेट आपको दे रहे है आज CM बजलाज शर्मा जो है हवाई दोरा कर सकते हैं कई ऐसे जगे जहाँ पर भारी बारिश का दोर देखने को मल रहा बार जैसे हालात हो गया है तो आज खुद जो CM हवाई मेर्प्शन करेंगे और सियम बजलाज शर्मा आज से जसल मेर के दो दिवसीय दौरे पर रहेंगे इस दौरान सियम बजलाज शर्मा कई कारिक्रमों में शामल होगे सियम आज शाम जो है आट बच करके पंदरम नट पर जसल मेर पहुचेंगे सरकेट हाउस में रातरे वश्राम करेंगे सियम कल सुबच 7.50 बजे जैसलमेर में तिरंगा यातरा कारिक्रम में शामन होगे सियम यांसे हेलिकॉप्टर से रवाना होकर के सुबच 6.50 बजे करनोट पहुचेंगे और तनोट माता मंदर में पूजा अर्चुना करेंगे मुक्यमंतरी भारत पाक बॉर्डर भी जाएंगे तो आपको बता दें कि मुक्यमंतरी भारत पाक बॉर्डर भी जाएंगे और बॉर्डर पार जवानों से मुलकात करेंगे और इसके बाद सीम दोपेर एक बजे फतेगड में कॉलिज के कक्षा कक्ष का लुकारपड करेंगे सीम दोपेर तीन बजे जैसल में जिला मुख्याला पहुचेंगे जहां विभाजन विभेशिका पर संगोष्टी में भाग लेंगे और कल शाम चार बज़ करके 20 मिनट पर मुख्यमंतरी बजलाज शर्मा जो है विशेश विमांसे जैपूर के लिए रवाना होगे और चले रोकरते अगली खबर की ओर राजधारी जैपूर में आसुबस ये मजलाज शर्मा ने तिरंगा मैराथन को तिरंगा लहरा करके रवाना किया आपको बता दे कि अलबर्ट हॉल पर जैपूर ग्रेटर नगर निगम की ओर से हर गड़ तिरंगा अभियान की तहर ये आयोजन किया गया इस मौके पर जैपूर सांसत मंजूर शर्मा और मेर जॉक्टर सौम्या गुरजर भी मौजूद रही तिरंगा मैरथन में तिरंगा हात में लिए पुलस के जवान और शेहर वासी शामल हुए तिरंगा मैरथन को लेकर के रिमजिम बारिश के बावजूद लोगों में खासा उतसा नजर आया सिया मजलाज शर्मा भी तिरंगा हाथ में लेकर के मैराथन में शामिल हुए उसकी तस्वीरे हम दिखा रहे हैं आपको ये तीन तस्वीरे हैं पहली तस्वीर देखें सिया मजलाज शर्मा आपको नज़र आ रहे हैं जो की हाथ में तिरंगा लिये हुए लहराते हुए दिख रहे हैं दूसरी तस्वीर में वो खोद मैर अथर में शामिल होते हुए दिखे हैं तीसरी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं छोटी सी बच्ची जो है भारत माता के रूप में नजर आ रही है जो की अपने हाथ में ति गर गर तरंगा जो हमारा वियान है जो राश्ट वक्ति की बावना हमारे अंदर जाकरित करता है उसे लेकर देश का हर व्यक्ति जब तरंगा लेकर के चलता है उसके मन में राश्ट के प्रती समर्पित भाव से जो उसका जजबा है और अपने राश्ट को आगे बनाने के लिए ये जजबा बहुत आविश्चक है इस मौगे बर में आप सभी को राश्ट के बिढ़ती हमें समर्पितो करके राश्ट के उन सभी कारियों को जो हमारा प्रदेश हमारा देश आगे बढ़े ऐसे कारियों को ह कि दिरंगा मेरा थन को प्लाइब दो किया है साथ में बच्छों के साथ का और बच्छों का जो उतसा था तो आगरी मुन्दी चेले तेरिगा तो आम दो किसे विश्डियाborn और हमसद का मान समान और हम गज्मातरी कि और किवे और फाल कर दो हृए और बड़ी ज़ानकारी आपको दे दे दिल्ली में कॉंग्रेस की आज एक बड़ी बैटक होने ज़ारी है AICC अध्यक्ष मलका जुन खड़ गया और राहूल गांधी ये बैठक लेंगे राज्यों के प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष बैठक में शामल होंगे सभी प्रदेश कॉंग्रेस प्रभारी भी इस बैठक में शिर्कत करेंगे PCC अध्यक्ष गोविन सिंग डुटासरा आज बैठक के लिए रवाना हुए है प्रदेश कॉंग्रेस प्रभारी सुखजिंदर सिंग रंधावा भी दिल्ली पहुचेंगे जैपुर से बड़ी खबर सामने आ रही है कोलकाता में रेजिडेंट डॉक्टर की हत्या का ये पूरा मामला है रेजिडेंट डॉक्टर्स की हर्टाल जो है वो देखने को मिल रही है तो जैआडी ने जो है कारेबाय उश्कार किया है एमर्जन्सी सेवाव में कार्य जारी रहेगा जनरल बॉडी मीटिंग में ये फैसला लिया गया है जोत्पूर से बेगर से बड़ी कबर सामने आ रही है आपको बता दे कि भगवान सर पंचाथ पर धन्ना जोरी है राग बर पंचाथ के बाहर धन्ने पर ग्रामीन बाचे रहे वीडियो द्वारा किये गया ब्रश्चाचार को लेकर के लोगों में गुस्सा देखने को मिल रहा है वीडियो को हचारे और ब्रश्चाचार की जाचकी मांग की जा रही है तो तस्वीर श्री गंगा नगर की है यहाँ पर आप देखिए कि कुछ लोग आपको नजर आ रहे हैं इनमें गुस्सा है और ये जो है धरना दे रहे हैं तो बड़ी संख्या में लोग यहाँ पर एक अचा हो गया रात बर पंचाथ के बाहर बैठे और ये ग्रामिन धरना दे रहे हैं वीडियो द्वारा किये गए भश्चा चार को लेकर के लोगों में गुस्सा है वीडियो को हटाने की मांग की जा रही है ग्रामिनों के तरफ से और हिंडौन सिटी में बाट जैसे हालात है, 72 गंते बाद भी जो हालात है वो सुधरे नहीं है हिंडौन के बजार में अभी भी पानी की आबक है और बजार में अभी भी एक फिट से जादा पानी की भराव है बारुश बंद होने के कारण थोड़ी राहत लोगों को जरूर मिली है लेकिन अभी भी वहाँ पर भी जो स्थिती है वियंतरण में नहीं है हिंडॉन सिटी में बाट जैसे हालाग देखने को मल रहे हैं तो तस्वीर आपको दिखा रहे हैं देखे जलबराव की स्थिती देखने को मल रहे हैं हिंडॉन के बाजार में अभी भी पानी की आवक यहाँ पर दिख रही है बाजार में अभी भी एक स्विट से ज़्यादा पानी भरा हुआ है प्रताबगड के बहुचर्चित मुंगाना तियरे हत्याकान में पुलिस ने लबाना समाज के प्रमुक पंचो सई 9 आरूपियों को गिरफतार किया है इन पर पुलिस ने 2-2 हजार रूपय का इनाम घोशित कर रखा है मामले में मृता के 3 बेटे और उनकी पत्नियों समेथ अब तक 16 लोगों की गिरफतारी हो चुकी है सामाजिक रीती रिवाज नहीं मानना वारदात की मुख्य वज़ा बताई जा रही है आपको बता दे कि 27 जुलाई को मुंगाना निवासी सूरजमल लबाना उसकी पत्नी लच्छी देवी और दो वर्शी मासूम बेटे के शर्थ 45 एनिकट से बरामत किये गये थी इस मामली में पुलिस ने सूरजमल के तीन बेटों और पुत्र वधू सहित साथ आरूपियों को पहले ही गिरफतार कर लिया था प्रकरण की जाच के दोरान सामने आया कि सूरजमल ने अपनी पत्नी के मृत्यू हो जाने पर समाज की ही एक विद्वा लच्छी देवी के साथ विबा कर लिया था जिससे समाज के पंच पतेल और उसके तीनों बेटे नारास थे कोचा की तलवंजी कॉलोनी में देर रात बाइक सवार बदमाश मैला की सोने की चैन तोड़ करके फरार हो गया मैला अपने पती के साथ बाइक पड़ जा रही थी इसी दौरान बदमाशों ने बारदात को अंजाम दिया और चंद मिनट में ही वहां से फरार हो गया बदमाश जो है बाइक से दमपत्ती का पीछा कर रहे थे और मौका मलते ही उन्होंने इस वारदात को अंजाम दे दिया और फरार हो गया पड़े दमपत्ती ने अशोक नगर थाने पहुँच करके शिकायत दर्ज करवाई है विलाल पुलिस गटना की जादश कर रहे थे तो पीछे से वो लोग हम गाड़ी लेके जा रहे थे दो जने पीछे आया है पता नहीं वह हमारा कहां से पीछा करते हैं यह में नहीं पता लेकिन वह मारे जस्पास से गाड़ी लेके और उसने मेरी इदम बहुत पे स्खेंश से राखी लेने निकले थे मेरे पीछे मिसेज बेठी वही थी हमने यहां लेडीज वाले हैं वीवाड के पास राख्या खरीद के हम घर जा रहे थे घर जाते हुए और यहां मंदिर के सामने से निकले और कोर्णर पे पीछे से एक मोड़ा निकला था और सिरोही जिले में आबुरोड रिको थाना पुलिस ने मावल रजोर्ट में जुआ खिलते 12 लोगों को गिरफतार किया है करवाई के दोरान पुलिस ने जुआ समागरी समेत दो कारे और 14,000 रुपए बरामत किये हैं पकड़े गए सभी आरुपे गुजरात के जो है बना जिले में आब सिरोही में राजि मंतरी ओचराम देवासी ने अरवेंदा पैविलियन में स्कूली बच्चों को नशामुक्त भारत अभयान के तेथ शपत दलाई जिलास्तर ये कारिक्रम में राजमंत्री ने चातर चात्राओं के साथी करमचारियों को भी शपत दिलाई और इस दोराग स्पी भी वहाँ पर मौचूद रहे तुवाई की तस्वीर आपको चिभी स्कूम पर दिखा रहे हैं आप देख पा रहे हैं कि कैसे यहाँ पर चात्राओं के साथी करमचारियों को भी शपत दिलाई दिलाई और इस दिलाई और शुरोही में राजमंत्री उप्रणाम दिवासी ने अर्विंद पैविलियन में स् करने के लिए अपनी समता के अनुसार हर संभव परियास करूंगा जाहिन अजमेर में यूती से दोस्ती कर दुशकर्म करने और अश्लील वीजियो बना करके सोशल मिडिया पर वारल करने की धमकी देने का मामला सामने आया है क्रिशियन गंस्थाना पुलिस ने पड़िता के शिकायत पर केस दर्श करके जाच शुरू कर दी है पुलिस के अरुसार पड़िता ने रिपोर्ट में ये बताया कि गाउं का एक यूवाक उस पर लगातार दोस्ती करने का दबाव बना रहा था दोस्ती नहीं करने पर आरुपी ने पड़िता के भाई और परिवार को जान से मानने की धमकी दी कुछ दिन पहले आरुपी उसे रास्ते से गाड़ी में उठा करके होटल ले गया जहां उसने उसका रेप कर अश्लील वीडियो बना लिया आरुपी ने बदनाम करने की नियत से उसके पोटो और वीडियो मंगेतर को सोशल मीडिया पर भेज दिये जिससे उसका रिष्टा तूट गया आरुपी युवकी ओर से लगातार उसे पर रिशान किया जा रहा है पुलिस ने पड़िता के शिकायत पर केस दर्श कर लिया है जाच शुरू करती गई है दोजार चोबिस की बात है एक महिला थाने लगी के उपस्तित होकर रिपोर्ट दी उसने बताये कि सेर्शिंग नामक एक लड़का है जो लोगल करने वाला है उसने उसके साथ जबर जश्ति करी दस साथ को मुट्राइगल पर बठा कर लेके गया किसी ओटल में उसे इसाथ दलात कार किया और उसमे दबाव डाला भारत पाकिस्तान बॉर्डर पर बीसफ 15 अगस को ले करके और अलट हो गई है पछले आठ महिनों में बीसफ ने 137 करोड की ड्रक्स पकड़ी है साथ याने वाले दिनों के लिए चौकसी और भी जादा बढ़ा दी गई है सीमा पार से हो रही गुसपैट और तसकरी को रोकने के लिए सीमा सुरक्षाबल यानि बीसफ अब स्मार्ट पेसिंग और एंटी ड्रोन टेकनलोजी का इस्तेबाल करेगी बीसफ ने गुसपैट को रोकने के लिए ऐसी फैंसिंग लगाने शुरू कर दी है जिसके साथ छेटचाड होते ही हेटकौाटर पर अलर्ट चला जाएगा वहीं इस साल मेज आठ महिनों में पाकिस्तान से ड्रोन के जरिये गिराए गई 137 करोड की ड्रग्स पक्टी जा चुकी है इसके लिए खास एंटी ड्रोन मशीन का इस्तेबाल किया जा रहा है बीसफ राजस्थान फ्रंटियर आईजी एमल गर्ग ने बताया कि स्वतंतरता दिवस और बांगलादेश की परिस्तितियों को देखते हुई सीमा पर एक्स्ट्रा फोर्स भी लगाई गई है इसके लिए देश भर की एजनसियों की मदद ली गई है बांगलादेश को लेकर के बीसफ पूरी तरसे सज़व है बीसफ के लिए बाकरी बहुत मुश्किली टास्क है 4,096 किलमेटर इसका बाडर है इंडिया बांगलादेश का जिसमें जो सबसे पहले नीचे बेस्तित बंगाल आता है उसके बाद में उपर उसके आजाएगा ये असाम फिर मेगाले फिर मिजोरंग और उसके बाद त्रिक्राव इस साल आठ महिनों में बीएसफ ने कुल 30 किलो हेरोईन पकड़ी है जिसकी कीमत खरीब 137 करोड रुपे है इसके साथ ही चार पाकिस्तानी ड्रोन और ड्रोन के जरिये गिराए जाने वाले कई हत्यारों को भी जब्त किया गया है साथ ही कुल 38 संदिक दे विक्तियों को पकड़ा गया है जो इनमें से 6 पाकिस्तानी डागरिक हैं और एक बांगलादेशी डागरिक है आपको बता दें कि बीएसफ ने 2023 में 74 किलो हेरोईन पकड़ी थी तो वहीं 2022 का आंकड़ा 34.5 किलो का था बीएसफ ने एंटिट्रोन सिस्टंस लगब पूरी सीमा ते लगाया है जो एफेक्टिव डे काम कर रहे हैं बहुत एफेक्टिव लिए इसकी लोकेशन में आपको नहीं बता सकता लेकिन वो बहुत एफेक्टिव है और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं इंटिट्रोन गंज हैं मैं जो लेजर का इस्तेमाल कर रहे हैं हमारी जो कि डूंगपर पुलिस ने फराज चल रहे तीन-3,000 के दो बदमाज शुनील और संजय को गिरफतार किया है और चलिए फिलाल लस बुलिटिन में इतना ही बाकी काम